जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आने वाले अक्टूबर माह के पंद्रह दिन कुंभ राशि वाले लोगों के लिए रहने वाले हैं कुछ खास। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इसी बात पर। तो आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। अक्टूबर माह के आखिरी पंद्रह दिन कुंभ राशि वाले जातकों के लिए बेहद शुभ रहने वाले हैं। बहुत से ऐसे काम हैं जो उनके इन पंद्रह दिनों में पूरे होने वाले हैं। कई तरह की खुशियाँ उनको अपने जीवन में मिलने वाली हैं, क्योंकि ग्रह नक्षत्रों में परिवर्तन होगा और इतने शुभ संयोग बन रहे हैं। कई शुभ योगों का निर्माण हो रहा है जिनका असर आपके जीवन पर देखने को मिलेगा, आपके कार्य क्षेत्र पर, आपके करियर पर और आपके धन की वृद्धि पर भी देखने को मिलेगा। दोस्तों, इन पंद्रह दिनों में सूर्य का गोचर होगा और शुक्र भी अपनी राशि बदलेंगे, वहीं बुध भी अपनी राशि बदलेंगे और त्योहारों का आगमन भी होगा। यानी जो साल के सबसे बड़े त्योहार है वो इन्हीं पंद्रह दिनों में होने वाले हैं, जो बेहद शुभ संयोगों के साथ आ रहे हैं, जिनका असर आपके जीवन पर पॉजिटिव रहने वाला है, सकारात्मक रहने वाला है। तो सूर्य के राशि परिवर्तन से ही आपके भाग्य का सितारा चमकना शुरू हो जाएगा। 18 अक्टूबर को सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे, जो कि आपके नवम भाव में हो रहा है। और जो कुंडली का नवा भाव होता है वो भाग्य का भाव होता है। और जब नवे भाग में यानी भाग्य के भाव में सूर्य बैठेंगे तो ये आपके भाग्य को मजबूत बनाएंगे। यहाँ आपके लिए लंबी दूरी यात्राओं का योग बनेगा और इस गोचर के दौरान आप अपनी सभी कार्यों को समय पर पूरा कर पाएंगे, अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत कर पाएंगे और इस समय विरोधियों पर आप हावी रहेंगे। और वहीं 23 अक्टूबर को बुध भी अपनी राशि बदलेंगे, जो आपके दसवें भाव में गोचर करेंगे। और दसवें भाव से हम करियर को देखते हैं, प्रोफेशनल चीज़ को देखते हैं, पिता की स्थिति, रुतबा, राजनीति और जीवन के लक्ष्यों को देखते हैं। ये कर्म भाव होता है। और यहाँ बुध के आने से, क्योंकि बुध जो है बुद्धि के देवता है, व्यापार के देवता हैं, तो यहाँ आपके करियर में ऊंचाई आपको देखने को मिलेगी। इस समय आप अपनी बुद्धि और समझदारी के बल पर अपने कार्यों में सफलता हासिल करेंगे। जो जातक नई नौकरी की तलाश में है उन्हें इस समय उनकी मेहनत का फल मिलेगा और कार्य क्षेत्र में मिलने वाले परिणाम से आप खुश रहेंगे। ऐसे में आपको परिश्रम तो अधिक करना होगा, लेकिन उस परिश्रम का फल भी आपको मिलेगा। आपके निजी जीवन में भी प्रेम और सामंजस्य बने रहेंगे, रिश्ते मजबूत होंगे। जीवन साथी के साथ अच्छा समय आप व्यतीत करेंगे। बच्चों के लिए भी ये समय बेहद अच्छा रहेगा और राजनीति से जुड़े जातकों के लिए तो ये गोचर बहुत ही अनुकूल रहने वाला है।
अगर आप अपना काम मेहनत से कर रहे हैं तो इसमें कोई आ, उसमें कोई दो राय नहीं कि आपको सफलता, बेहद सफलता मिलने वाली है। वहीं 28 अक्टूबर को शुक्र भी अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और आपके दसवें भाव में ही रहेंगे। शुक्र जो है वो भौतिक सुख सुविधाओं के कारक ग्रह माने जाते हैं, तो इनका असर भी आपके कार्य क्षेत्र पर पड़ने वाला है। आपके कार्य स्थल पर इनका शुभ प्रभाव पड़ेगा और आपके सहकर्मियों के साथ आपका सामंजस्य बना रहेगा। अपने कार्य पर आप अधिक से अधिक ध्यान दे पाएंगे। इस समय राजनीति के छात्रों, राजनीति से जुड़े लोग जो हैं उनके लिए बेहद अच्छा समय रहेगा और शुक्र का शुभ प्रभाव से आपका भाग्य उदय होना भी संभव है। आपके जो जीवन में कठिनाइयां चली आ रही थी, आप उनका सामना आसानी से कर पाएंगे, उनको आप दूर कर पाएंगे। जो सरकारी कर्मचारी हैं तो इस गोचर की अवधि में आपके ट्रांसफर के योग भी बन सकते हैं, पदोन्नति भी होगी। जीवन साथी के साथ अच्छा समय आपका बीतेगा, वैवाहिक जीवन आपका अच्छा रहेगा। इसके अलावा इन आखिरी दिनों में अहोई अष्टमी का व्रत होगा, करवा चौथ का व्रत है, दीपावली है, धनतेरस है और भैया दूज जैसे पर्व भी इस महीने में पड़ रहे हैं, जो आपके जीवन में एक खुशियों का आगमन होगा। आप अपने सभी कामों को पूरा कर पाएंगे, अपनी इच्छाओं की पूर्ति आप कर पाएंगे। परिवार में हंसी खुशी का वातावरण इस समय रहेगा। तो ये आने वाले पंद्रह दिन आपके जीवन में खुशियां भर के लाएंगे और जीवन में तरक्की भी लेकर आएंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।